राधे जो तू धावे एक पग तो मैं धाँ साथ जो तू कर रो काट तो मैं लोहे की लाट ये भगवान कह रहे हैं आप सब लोग जानते हैं ये वाँ के जब हम शणागती करते हैं तब लागी होते हैं हम एक कदम उनकी ओर बढ़ाते हैं थोड़ा सा भी कुछ करते हैं तो भगवार साठ कदम हुमारी और आगे बढ़ते हैं हम प्यास करते हैं थोड़ी सी भी साधना करने का तो गुरु हमारी हेल्प करता है आप लोगोंने भागवत में पढ़ा होगा ताही अहीर की छोहरियां छच्या भर छाच पे नाच नचावत ये गोपियां ठाकुजी को लचा रही है एक गोपि जा रही है छाच लेकर तो उसने ठाकुजी से का नाला छाच पिएगा दूद का जब दही बना दो दही को मत लो तो मक्षन के बाद जो दही बसता है उसको ब्रजभाशा में छाच कहते है मत्ठा कहते है तो गोपि चाच लेकर जा रही थी तो ठाकुजी उदर से जा रहे थे तो गोपि ने पूछा लाला चाच पिएगा आहां चाच तो पिऊँगा तो नाला ऐसे चाच नहीं मिलेगा पहले तो नाच के दिखा तो मैं तुझे चाच दूँगी पूरतम पुर्शोतम ब्रह्म श्री कृष्ण चच्चिया भर चाच चच्चिया भर यह हाथ की दोनों अंजुली ऐसे कर लीजे अब रूप ध्यान कीजे छोटा सा बच्चा छोटा सा बालत और वो दोनों हाथ को यू करेगा और अंजुली बनाएगा और इसमें कोई तरल पदात डालिये तो आदा तो निचे से बह जाएगा कितना सा बचेगा एक घुड दो घुड तो छचिया वर छाच के लिए ठाकुजी इतनी महनत कर रहे है वो गोपी के रिए ऐसे नहीं मिलेगा पहले नाच के दिखाओ अब ठाकुजी बीच सड़क पर नाच रहे हैं और गोपिया ताली बजा रही हैं अब नाच दिया ला अब तो दे दे अब दूसरी गोपी आ गई लाला मैंने तो तेरा नाच देखा ही नहीं फिर से नाच के दिखा तम मैं तुझे छाच दूँगी अब ठाकुजी फिर से नाच रहें अब तो दे दे अब तीसरी गोपी आ गई देखिए आप मेंसे भी बहुत से लोग को नाचना आता होगा आप कहीं जा रहें और रास्ते में आपकी सहेली मिल जाए और वो आप से कहे वह यह मैंने सुना है तुमने कथख सीखा है बरत नाचना आता है हाँ हाँ नाचना तो आता है तो जब तुम नाच के दिखाओ तो सहेली क्या कहेगी कि तेरा दिमाग खराब है या सड़क पे मैं तुझे नाच के दिखाऊंगी और अगर बहुत बड़ा कोई डांसर है उससे कहे दो तुझे जरूर क्रैक है यह यहां तुमें हम नाच के दिखाएंगे कोई हमारा प्रोग्राम रखो कोई हॉल वाल बुक करो इस्टेक पर तहुं नाच के दिखाएंगे ऐसे कोई सड़क पर अरे थोड़ा बहुत पी किसी को नाच ना आता हो तो ऐसे सड़क पर कोई नाच के नहीं दिखा देता लेकिन यहां टॉप के दांसर देखे शंकर जी का तांडव नित्य नमबर एक पे लेकिन जम हमारे ठाकु जी ने कालिया नाग के पनुपन रित्य कियां तो शंकर जी भी सकिंद नमबर पे आ गए हमारे ठाकु जी टॉप कर गए ऐसे टॉप के डांसर और सड़क पर गोपियों के कहने से काहें के लिए छचिया बर छाच के लिए और अगर किसी का बच्चा आपके लालच में आ जाए बेटा मैं तुझे चाच दूंगी जड़ा नाच के दिखा तो आप लोग क्या सोचते हैं अरे इसकी मम्मी इसको देती नहीं होगी चाच माज तभी ये रुक गया है और जिसके घर में नौ लाक गाए दूर दही मक्षन चाच की कमी होगी क्या लेकिन इससे मकलब रही है बाब बात तो कुछ और है वो गोपियों का जो प्रेम है जो शन्ला गत्ती है वो नचा रही है भगवान को भी सब भूल गए बार बार गोपियां ताली से ताल दे रही है ठाकुजी नाच रहे है चचिया अबर चाच के लिए नाचना पड़ेगा तो कि वो बग के गुलाम बन जाते हैं हमारे महराज ने कितन बनाया है धानी धानी प्रेम धानी धानी नंद नंदाना कारु अंदान प्रेम आरु नंद नंदाना धानी धानी प्रेम धानी धानी नंद नंदान कारु अंदान प्रेम आरु नंद नंदान होल जाब होय प्रेम आरु नंद नंदान जीते नित प्रेम हारे नित नंद नंदान जब जब भक्त और भगवान में होड होती है तो जीत किसकी सरी होती है भगवान की भक्त की जीत होती है भगवान को हारना पड़ता है उसका कारण क्या है शनला अगति उसको उसको चाहे शनलागती कह लिजे, चाहे प्रेम कह लिजे, चाहे भक्ती कह लिजे, सब एक ही बात है, सब पर्याइवाची है, तो जिस छर जीव पूर शन्लागत हो जाता है भगवान सदा सदा के लिए उसका ठेका ले लेते हैं सदा सदा के लिए उसके गुलाम बन जाते हैं और कमाल देखिए भगवान रिड़ी हो जाते हैं उस भक्त के देके द्रौपदी ने भगवान को पुकारा क्यों अपने स्वार्थ के लिए ये गंदा शरीर निर्वस्त ना हो जाए अपनी लाज रखने के लिए भगवान को पुकारा लेकिन शीकर से क्या कह रहा है रिड़ में तत्प्रिविधन में हिदयान आप सर्पती गोवितेती अनाकरन्दक क्रिष्णाम दूरवासिनम श्री कृष्ण कह रहे हैं द्रौपदी मैं तुम्हारा रिड़ी हूँ क्यों तुमने अपनी रक्षा के लिए मुझे को पुकारा इसलिए मैं सदा सदारा तुम्हारा रिड़ी रहूँगा ये देखिए अपने सुख के लिए कहीं मैं निर्वस्त ना हो जाओं द्रौपदी ने पुकारा और उसका इतना रिड़ मान रहें भगवान कह रहें मैं सदा सदा के लिए तुम्हारा रिड़ी हूँ यही भगवान राम ने हनुआन जी से कहा था हनुमान तुम्हारे मेरे उपर इतने रिड़ है कि अगर एक रिड़ के बदले मैं अपने प्राणों को भी देदू तो शेश उपकार तुम्हारे मेरे उपर बने ही रहेंगे प्रत्य उपकार करों का तोरा सन मुख होई सकत मुख मूरा इतने उपकारे तुम्हारे मेरे उपर कि मैं तुम्हारे सामने मुख भी नहीं कर सकता ये भगवान राव किससे अपने शन्नागत से अपने भत्त से तो जिस शन्नागत हो जाता है भगवान सदा सदा के लिए उसके गुनाम बन जाते हैं उसके रिड़ी हो जाते हैं कर दो जाते हैं